Okay, welcome to Study Wala। तो फाइनली अब हम लोग आप लोग के जो कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत सारे आप लोग के जो डाउट्स आ रहे हैं, आप लोग की जो प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, उन कमेंट्स के आंसर देंगे और ट्राई करेंगे कि आप लोग का जितना भी अभी एडमिशन्स के रजिस्ट्रेशन की बात है या फिर आप लोगों के जो डॉक्यूमेंट्स की बात है या फिर सबमिशन की बात है या किस तरह से करना है, उस टॉपिक के ऊपर हम लोग इस वीडियो पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग का ये रहेगा जो आप लोगों ने कमेंट्स किए हो इस वीडियो के ऊपर, जो हमारी रिसेंट वीडियो है पीजी एडमिशन कंपलसरी डॉक्यूमेंट्स और जो आप लोग को ऑप्शनल डॉक्यूमेंट्स है, उस वीडियो पर जो कमेंट्स आए हैं उन, और वो जो काफ़ी अच्छे कमेंट्स हैं, जिन कमेंट्स के अगर आंसर मैं उन लोगों को ही दे देता तो ये होता ना कि वो उन तक ही बात रहती है। और अपने को अपना मोटो क्या है कि सब लोग अच्छे तरीके से एडमिशन्स ले, सब लोग अच्छे तरीके से करें, उनके साथ कोई भी गलती ना, उनको कोई प्रॉब्लम ना हो, ये हमारा मोटो है। तो मैंने ये सोचा कि क्यों एक वीडियो, क्यों ना एक वीडियो बनाया जाए जिसमें ये जो क्वेश्चंस है, जो क्वेश्चन सही में एक वैलिड क्वेश्चन है, एकदम गजब क्वेश्चन है, बिल्कुल क्वेश्चन सुन के मजा आ जाता है, हाँ यार ये जो प्रॉब्लम है ना ये गजब है और आप लोग जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो क्यों आप लोग कहीं भटक रहे हो, इस वीडियो पे आइए। तो बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का। तो अभी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आया है, सर हमारा लास्ट सेम का रिजल्ट नहीं आया है, Gondwana university are eligible for filling the form. Okay, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन। क्वेश्चन उन लोगों के लिए है जो अलग यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं। ओके, तो उन लोगों को देखो, एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप लोग का अभी सिक्स सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पांच अपने आप लोग के अपने पांच रिजल्ट्स होंगे आपके पास अभी तक के, पांच रिजल्ट्स को अपलोड करिए। क्योंकि देखो जहाँ पर जहाँ पर आप लोगों का जो रिजल्ट्स मांग रहा है वो, यहाँ पे हम एफिलिएट कॉलेज के ऊपर बात करते हैं, आप लोग के जो यहाँ पर ये मांग रहा है आप लोग के रिजल्ट्स, ये यहाँ पे ऑप्शनल करके लिखा है। Okay, you get my point. Optional का मतलब ये है अगर आप लोग के पास है ना बेटा तो डालो, नहीं है तो रुक जाओ, मत डालो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऑप्शनल की मतलब समझो यार, ऑप्शनल और कंपलसरी में आप लोग को सब डॉक्यूमेंट्स डालना है। मैंने इस वीडियो में वही बताया हूँ भैया, कंपलसरी मतलब ये तो आप लोग के पास होना ही चाहिए, और ऑप्शनल में अगर नहीं है तो चला लेंगे, ठीक है। You get my point. आप लोग को समझाएगा बेटा, नहीं समझाए तो और अपना क्वेश्चन कर लेना। तो भी मैंने आप लोग को बोला था कि इस वीडियो को हम लोग थोड़ा वेट करेंगे, तो मैंने आपको ये बताने की कोशिश किया। फॉर्म भरो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैंने वो वीडियो में यही बोला था कि मैं अगली वीडियो में सीधा अपने फॉर्म को भरूंगा, लेकिन मैं अभी थोड़ा रुक चुका हूँ क्योंकि कैसा है अभी देखो ये क्या हो रहा था, ये वाला जो सेक्शन है ना क्वालिफिकेशन डिटेल्स का, देखो ये फिर से नहीं खुल रहा है, ठीक है, ऑब्जेक्ट रेफरेंस नॉट, ये फिर से एरर बता रहा है। ये थोड़ी देर पहले जब मैं अभी देखा था ना तो यहाँ पे ये क्लिक हो रहा था, अब ये फिर से नहीं बता रहा है, ये खुला था मेरे सामने, इसीलिए मैं थोड़ा रुक रहा हूँ। और मेरे कुछ डॉक्यूमेंट्स जो अभी तक मेरे पास नहीं है, जैसे कि मेरे पास एक सर्टिफिकेट है वो अभी तक मुझे नहीं मिली, वो ऑप्शनल है, तो भी मुझे है चार तारीख तक डेट, तो मैं चार तारीख के पहले उसको करने की कोशिश करूँगा, इसलिए मैंने अभी तक नहीं किया। और रही बात कॉलेज में जाने की, मेरिट लिस्ट की है, अब जब उसका टाइम आएगा तब हम लोग करेंगे। अभी हमारा टाइम यही है कि फॉर्म किस तरह से भरना है, कौन से डॉक्यूमेंट्स है, कौन सी गलती नहीं करना है, ठीक है। तो अभी कुछ लोग हैं जो मतलब आप लोगों को बोल रहे हैं ये डॉक्यूमेंट्स, वो डॉक्यूमेंट्स की बात छोड़ो ना यार, आप लोगों को पहले एडमिशन तो मिल जाए, सब हम लोग कवर कर लेंगे इस वीडियो पर। तो क्या है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो, क्योंकि यहाँ पर हर टॉपिक को हम लोग डिस्कस करने वाले, आप लोग को एक कमेंट के हम लोग रिप्लाई दे रहे हैं, ठीक है। तो सर जो RTMNU campus के रजिस्ट्रेशन के लिए सॉम डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। ओके बेटा, वेरी वेरी गुड क्वेश्चन। देखो जैसे आप लोग इसको बैक करोगे, पूरा बैक आ जाओ यहाँ पे, तो देखो भैया एफिलेटेड में अभी मैं क्लिक किया था तो ये सब चीज़ें जो कि अभी हम लोग देख चुके हैं। अब हम लोग करेंगे RTMNU department के लिए, जिसको हम लोग कैंपस बोलते हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे बेटा, देखो सेम चीज़ है, ठीक है। क्वालिफिकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे, देखो ये आ गया, मैं बोल रहा हूँ आपको object reference not set instant object, okay. तो देखो अब ये फिर से खुल चुका है, तो यहाँ पर आप लोग को सब कुछ डालना है। और इस फॉर्म को मैंने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया, तो अभी हम लोग इसको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे आपको सेलेक्ट कोर्स यहाँ पे वैसे सेलेक्ट करना है, यहाँ पर जब कोर्स करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा, बिलोंग्स टू करना है। अब यहाँ पे आप लोग को अच्छी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। RTMNU Nagpur university, अगर आप लोगों ने Nagpur University से अपना जो होम यूनिवर्सिटी है, एच यू का मतलब होम यूनिवर्सिटी से अगर किए हो तो इसको क्लिक करना है। अगर आप लोग Nagpur University के हो लेकिन वो यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र के बाहर है, अदर देन RTM मतलब OUM यूनिवर्सिटी, मतलब जो यूनिवर्सिटी के नहीं हो आप, कोई दूसरी यूनिवर्सिटी जैसे गोंडवाना यूनिवर्सिटी वो बोल रही थी लड़की, तो आप लोगों को ये सेलेक्ट करना है, university other than RTM out of Maharashtra. अगर आप महाराष्ट्र में ही हो और कोई दूसरी यूनिवर्सिटी से आपको ये क्लिक करना है। और अगर आप लोग कोई दूसरी यूनिवर्सिटी, गोंडवाना, तो गोंडवाना महाराष्ट्र में है क्या? अगर है तो आप लोग को ये सेलेक्ट करना है। अगर आप एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप लोग मध्य प्रदेश से आए हो तो आप लोग को ये करना है। You get my point? नहीं समझे तो फिर कमेंट करना है, डरना नहीं है। SSC ये सब करना, year of passing, board university, state board, सीधा अगर आप लोग महाराष्ट्र में हो तो, CBSE में हो तो ये, और आप ICSE में हो तो ये। Obtained marks, total marks, percentage खुद आ जाएंगे। फिर HSC का, फिर ग्रेजुएशन का डालना है आप लोग को। अब ग्रेजुएशन का किस तरह से डालना है, देखो ग्रेजुएशन कब आपका कंप्लीट हुआ है वो डालना है, कौन सी यूनिवर्सिटी, RTMNU की अदर, अदर डालोगे अदर। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ सेक्शन खुल जाएंगे, आपको अपने जो चीज़ महंगा आप लोग को डालनी है, ठीक है। फिर eligibility certificate obtained from RTMNU university, इसके ऊपर हम लोग सेपरेट वीडियो बना देंगे, अच्छा टॉपिक है ये। अभी आप लोग इतना समझो जितना मैं आप लोग को बता रहा हूँ। फोटो साइन का जगह हो गया था आप लोग का, डॉक्यूमेंट से मैंने आप लोग को समझा चुका हूँ इसकी अगली वीडियो में। तो आप क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, ठीक है। ये आप लोग को समझ गया है ना कि बेटा <clears throat> दोनों जगह सेम है, आप लोग कुछ भी अलग नहीं करना है, बस परसेंटेज अच्छी होना यार वहाँ पे एडमिशन के लेने के लिए। और अदर कॉल अदर इसमें तो बहुत सारी कॉलेजेस आप लोग कहीं ना कहीं एडमिशन मिल ही जाएगा। उसके बाद भाई पीजी के टोटल परसेंटेज पर मेरिट लिस्ट जाती है या सब्जेक्ट वाइज? हाँ, ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन। तो भैया देखो कैसा होता है आप लोग को पता है क्या, मैं इसको थोड़ा लिखने लिख कर समझाने की कोशिश करता हूँ आप लोगों को।
ओके, तो देखो ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है इन जनाब का। ये बोलते हैं आपको क्या उल्टा है, ठीक है, तो ये बोलते हैं भाई पीजी के टोटल परसेंटेज पर मेरिट लिस्ट की जाती है क्या? वेरी वेरी और वेरी वेरी नाइस क्वेश्चन, बहुत लोग का क्वेश्चन आता है, इस क्वेश्चन को हम लोग तो अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। देखो आप लोग को जब सेलेक्ट किया जाएगा ना कि आप लोग को कहाँ से किस चीज, किस सब्जेक्ट से आप लोग को यहाँ पे पीजी करना है, तो अगर आप लोग फिजिक्स से कर रहे हो, कुछ केमिस्ट्री से करेंगे, कुछ मैथ से करेंगे, कुछ सीएस से करेंगे। तो देखो भैया फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आप लोग को डेढ़ सौ में से सौ मार्क आए थे, सेकेंड सेमेस्टर में वन ट्वेंटी आए थे, ठीक है, फिजिक्स की बात कर रहा हूँ, थर्ड सेमेस्टर में वन थर्टी आए, फिर वन थर्टी फाइव आए, फिर एक सौ बीस आए, फिर अस्सी आए। तो अगर आप लोग फिजिक्स के लिए ट्राई कर रहे हो तो फिजिक्स के मार्क देखा जाएगा, केमिस्ट्री के लिए कर रहे हो तो केमिस्ट्री के मार्क देखा जाएगा, मैथ्स के लिए कर रहे हो तो मैथ्स के मार्क देखा जाएगा। मतलब ये कि मेरिट लिस्ट जब बनेगी आप लोगों की फिजिक्स के लिए तो फिजिक्स के मार्क्स से बनेगी, केमिस्ट्री की केमिस्ट्री के मार्क्स से बनेगी, मैथ्स की मैथ्स के मार्क्स से बनेगी, ना कि ओवरऑल। ओवरऑल मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में अगर आप लोग को जो आप लोग का रिजल्ट है, जैसे कि फर्स्ट ईयर में आप लोग के सत्तर परसेंट बने, सेकेंड ईयर में अस्सी बने, बने होंगे, ऑनलाइन था, फिर थर्ड ईयर में आप लोग के फिर से एटी फाइव बने, तो ये तीनों के एवरेज से आप लोग की मेरिट लिस्ट नहीं ली जाएंगी। पीजी में आप लोग जिस सब्जेक्ट पे एडमिशन कर रहे हो उससे आप लोगों की जो मेरिट लिस्ट है वो बनाई जाएंगी। You get my point? ठीक है, मैं आशा करता हूँ कि समझ गए होंगे। ठीक है, मैंने बोला भी था वेल वेरी क्वेश्चन है, इसका मैं आंसर दूंगा। तो इस तरह से आंसर है जो आप लोग के एडमिशन है जिस सब्जेक्ट पे आप लोग पीजी कर रहे हो उससे। ओके, थैंक यू. उसके बाद एसएससी सर्टिफिकेट मतलब क्या होता है? एसएससी लिविंग सर्टिफिकेट होता है क्या? Please reply. SSC certificate मैंने इसकी पुरानी वीडियो में बताया था बेटा कि एसएससी सर्टिफिकेट आप लोगों को कॉलेज द्वारा मिलती है। कॉलेज में आप लोग अपना रिजल्ट ला लेते हो टेंथ क्लास में, सॉरी स्कूल में आप लोग जो टेंथ क्लास का रिजल्ट है वो ला लेते हो, उसके छः सात महीने बाद स्कूल में आती है एसएससी सर्टिफिकेट। तो वो सर्टिफिकेट आप लोग अपनी स्कूल से कलेक्ट कर लो, दैट्स क्योंकि वहाँ पर अगर आप लोग जाओगे RTMNU की पोर्टल पर तो यहाँ पर देखो एसएससी सर्टिफिकेट कंपलसरी है, तो आप लोग को वो कंपलसरी वहाँ पे डालना ही होगा। अगर आप लोग यहाँ पे डाल दोगे, कुछ नहीं डालोगे, और अगर आपको जब एडमिशन हो जाएगा ऑफलाइन जाओगे तो आप लोग को प्रॉब्लम जा सकती है। तो यू आप यू समझे होंगे इस चीज़ को, ये कंपलसरी है। हाँ बेटा कंपलसरी है।
सॉरी आपने ऑप्शन ओके कंपलसरी है। Study Wala पर ऊपर वीडियो में कंपलसरी बताया, हाँ सॉरी वो कंपलसरी है और आप लोग को यहाँ पे करना है। प्लीज़ बताओ कि कंपलसरी ऑप्शनल है। कंपलसरी, ओके कंपलसरी है। सॉरी मैं आप लोग का रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, इतने सारे चीज़ों के होते हैं तो। Study Wala ओके थैंक यू, जल्दी फॉर्म इन्फॉर्म कर दीजिएगा, ओके ठीक है। एमएससी में ओबीसी वालों को वैलिडिटी कंपलसरी है क्या? देखो आपका ऑप्शनल लिखा है, अगर आप लोग ओबीसी हो और अगर अपनी जो डॉक्यूमेंट्स है नेसेसरी जो बनते हैं अगर आप लोग के पास है तो वहाँ पे अपलोड कीजिए, वैसे वो ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप लोगों ने आपके पास नहीं है और डाल दिया कि है तो फिर जब लोग आप, आपको वेरिफिकेशन होगा तो आप लोग को वहाँ से भगा देंगे, ठीक है, बिल्कुल भगा देते हैं उन लोग, उन लोग कोई सुनते उनते नहीं है। तो जो है वो डालो, ओबीसी हो तो कॉमन सी बात है आपकी वैलिडिटी बनी होगी, आपकी कास्ट सर्टिफिकेट बनी होगी, है तो नहीं बनी है तो बनवाओ, ठीक है। बनाने के बाद वो कुछ केस वेस करना पड़ता है, वो हो जाता है। मतलब अगर आप लोगों ने अभी फॉर्म भर दिया और आप लोग के पास रिसिप्ट है तो रिसिप्ट भी अपलोड कर सकते हो आप लोग। मेरे मेरे भाई कॉलेज में 83% है, हो जाएगा क्या? हो जाएगा यार, 83% is not is not कम नहीं है, अच्छे परसेंटेज 85 आप लोग के। सर ओबीसी कैटेगरी में नॉन क्रिमिनल नहीं है तो देखो, नहीं है तो मत डालो, लेकिन बन सकती है तो बना कर डालो, ठीक है। Please make it otherwise you, हाँ सही बोल, सही बोले इन भैया ने कि अगर आप लोग नहीं डालोगे तो आप लोग की जो कैटेगरी वो ओपन की जाएंगी। सर टाइम लगेगा क्या? मतलब हाँ स्लिप अपलोड कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो आप लोग स्लिप अपलोड, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैंने tenth standard C B S E board से किया है, ओके, तो मुझे ग्रेड शीट वाली मार्कशीट मिलती है और एक स्टेटमेंट ऑफ मार्क्स वाली जिसमें पूरे सब्जेक्ट के मार्क्स दिए होते हैं, तो मैं दोनों भी अपलोड करूंगी कि हाँ बेटा दोनों अपलोड करना है आपको। आप लोग की जो सर्टिफिकेट बोल रहे हैं टेंथ क्लास की, उसमें आप लोग को ये सेकंड वाली करना है और जो आपकी मार्कशीट है उसको मार्कशीट को अपलोड करना है। सर गैप सर्टिफिकेट अपलोड करना ज़रूरी होता है क्या? अगर गैप हो तो हाँ करना है। और अभी बना लो गैप सर्टिफिकेट, फिर बाद में बोलोगे कि अभी हम जा रहे बनाने, नहीं बना लो पूरे डॉक्यूमेंट्स आप लोग लगेंगे आप लोग वहाँ पे। मांग रहा हूँ तो डालो, नहीं तो कोई, हाँ मैंने ये बताया हूँ, लेकिन लगेगा, ठीक है, गैप है तो लगेगा सर्टिफिकेट, वो नहीं मानते हैं। ये अब भी आएगा कमेंट, सर मैंने रजिस्ट्रेशन ऑफिशियल नोटिस से पहले कर दिया, कोई बात नहीं, सक्सेसफुल बताया है तो इट्स ओके. और आज मैं फॉर्म फिल कर रही हूँ तो तालुका एंड सिटी पर क्लिक करने पर कुछ नहीं आ रहा है, ये प्रॉब्लम मैंने नोटिस के आने से पहले रजिस्ट्रेशन के इसलिए नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं, सक्सेसफुल बताया था ना उस टाइम, तो आप लोग की जो रजिस्ट्रेशन है सक्सेसफुल हो गया था। अब अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो साइट की प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे मैंने आपको बताया कि वो जो सेकंड वाला सेक्शन है वो समटाइम्स नहीं खुल रहा है तो हो सकती है, लेकिन नहीं हो रहा है तो थोड़ी देर बाद क्लिक क्लिक करो, और हो सके तो कॉलेज टाइम में क्लिक करो यार, जो भी आप लोग प्रोसेस कर रहे हो ना कॉलेज टाइम में करो। कैसा होता है RTMNU Nagpur University की जो एप्लीकेशंस है ये सब ऑफिस टाइम में करते हैं। भैया देखो एक ऑफिशियली वर्क टाइम होता है ग्यारह बजे से लेके पाँच बजे तक, तो इनके बीच में कैसा रहता है, जो ऑफिस में टीचर्स रहते हैं सब एक्टिव रहते हैं, कोई प्रॉब्लम चाहिए तो फट से उसको ठीक किया जाता है। अब तुम रात में दो बजे करोगे, रात में दो बजे यार सिर्फ एप्लीकेशन काम करता है, वहाँ पे नहीं होते हैं टीचर्स लोग, नहीं होते वहाँ के एक्सपर्ट लोग, कोई भी काम अब इतना थोड़ी है यार, अभी अभी बनी है वेबसाइट, थोड़ा उसमें ध्यान रखो आप लोग।
सर मैंने भी रजिस्टर्ड की हूँ, मुझे तो प्रॉब्लम नहीं जाएगा ना? कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगा बेटा, बिल्कुल आप लोग निश्चित रहिए। एसएससी सर्टिफिकेट कंपलसरी है क्या सर? कंपलसरी है, ओके। हाँ भैया एक रिक्वेस्ट, कल प्लीज़ आप फॉर्म फिल कर। ओके बेटा सुनो, मैं आपको बता देता हूँ कि मैं फॉर्म फिल करूँगा, थोड़ा और रुकिए, एक दिन रुकिए, क्योंकि देखो मैं आप लोगों को जब फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा तो मैं पूरे अपने डॉक्यूमेंट्स को मुझे स्कैन करा के लाना होगा, मेरे पास स्कैनर तो है नहीं, तो वो मैं ला लूँगा। और एक मैं आप लोग को सजेशन देता हूँ कि इतने झंझट में मत पड़ो ना यार, ये सब देख के जाओ, ये वीडियो देखने के काम की है। और ये डॉक्यूमेंट्स ले जाओ कैफ़े वाले के पास, दो पचास रुपये लेंगे लेकिन सेटिस्फाइड काम करेंगे देगा, फिर अपन उसकी छाती छीलेंगे ना। जैसा अपन खुद करो तो अपन प्रॉब्लम में आ जाते हैं, लेकिन कोई और गलती करे तो अपन उसको बोल सकते हैं, ठीक है। मैंने पच्चीस अगस्त को फॉर्म सबमिट, ओके कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पीजी में मेरिट बेस होगा क्या? हाँ मेरिट बेस ही तो चल रहा है ना भैया। Your video is went, okay thank you bro. भाई फीस बताना, हॉस्टल सुविधा है क्या? भाई देखो यार कॉलेज में एडमिशन ले लो ना, Nagpur University इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी, सब कुछ होता है भाई। एमएससी मैथमेटिक्स तो है ही नहीं भैया, आप लोग को सब्जेक्ट बाद में जो सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। तो इस वीडियो में कमेंट मैंने डिस्कस किया, कोई अगर आप लोग के अलग क्वेश्चन है, डिस्कस है तो वो भी आप लोग बताइए। तो इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय।